भारत माता की मेरे प्यारे देश वाचियों मेरे परिवार जन आज वो शुब घड़ी है जह हम देश के लिए मर मिटने वाले देश की आज हदी के लिए अपना जीवन समर्पित करने वाले आजीवन संगर्ष करने वाले फांसी के तक्त पर चड़ करके भारत मा की जय के नारे लगाने वाले अंगिनत आज हदी के दिवानों को नमन करने का ये पर्वा है उनका पुन्यस मर्ण करने का पर्वा है आज हदी के दिवानों ने आज हमें आज हदी के इस पर्व में स्वतंत्रता की सांस लेने के लिए स्वभाग्य दिया है यह देश उनका रणी है ऐसे हर महापुरुष के प्रती हम अपना स्रद्धा बहाव व्यक्त करते हैं मेरे प्यारे देश वास्यों आज जो महानुभाव रास्तर रक्षा के लिए और रास्तर निर्मान के लिए पूरी लगन से पूरी प्रतिवर्द्धा के साथ देश की रक्षा भी कर रहे हैं देश को नई उचाई पर ले जाने का प्रयास भी कर रहे हैं चाहे वो हमारा किसान हो हमारा जवान हो हमारे नवजवानों का होसला हो हमारी माता और बहनों का योगदान हो दली थो पीडी थो शोची थो वंची थो अभावा के बीज भी स्वतंत्रता के प्रति उसकी निश्चा लोगतंत्र के प्रति उसकी स्रद्धा ये पुरे बिश्व के लिए एक प्रेरग घटना है मैं आज ऐसे सभी को आधर पुर्वक नमन करता हूँ प्राकृतिक आपदा के कारण हम सब की चिंता बढ़ती चली जा रही है प्राकृतिक आपदा में अनेएक लोगों ने अपने परिवार्जन खोए है संपत्ति खोई है राष्ट्र ने भी पारावार नुक्सान भोगा है मैं आज उन सब के प्रती अपनी संबेदना अव्यक्त करता हूँ और मैं उन्हें विश्वाद दिलाता हूँ यह देश इस संकट की घड़ी में उन सब के साथ खड़ा है मेरे प्याने देश स्वासियों हम जरा आज हदी के पहले के वो दिन याद करे सैंकडो साल की गुलामी हर कालखन संगर्ष का रहा युवा हो बुजुर्ग हो किसान हो महिला हो आदिवासियो उन्होंने गुलामी के खिलाब लंग जंग लड़ते रहे अविरत्य जंग लड़ते रहे इतियास गवा है कि 1857 के स्वाता संगराम जिसको हम याद करते हैं उसके पुर्व भी हमारे देश के कई आदिवासि छेत्र से जहां आजादे का जंग लड़ा जाता था शाथियो गुलामी दा इतना लंबा कालखन जिल्मी शाचक अप्रम पार यातना है सामाने से सामाने मानवियों का विस्वात तोड़ने की हर तर्कीव है उसके बावजुद भी उस समय की जन संख्य के हिसाब चारिब चारिस करोर देश वासि आजादी के पुर्व चारिस करोर देश वासियों ने वो जजवा दिखाया वो सामर्थ दिखाया वो एक सपना ले करके चले एक संकल पर ले करके चलते रहे जूजते रहे एकी स्वर्था बंदे बातरम एकी सपना था भारत की आजादी का चारिस करोर देश सवासियों ने और हमें गर्व है कि हमारी रगों में उनी का खून है वो हमारे पुर्वज थे सिर्फ चारिस करोर चारिस करोर लोगों ने दुनिया की महा सत्ता को उखाड़ करके भैच दिया था गुलामी की जंजुरों को तोर दिया था अगर हमारे पुर्वज जिनका खुन हमारी रगों में है आज हम तो 140 करोड है अगर 40 करोड गुलामी की बेडियों को तोर सकते हैं अगर 40 करोड आजादी के सपने को पुर्ण कर सकते हैं आजादी लेकर के रह सकते हैं तो 140 करोड देश के मेरे नागरीक 140 करोड मेरे परिवार जान अगर संकल पर लेकर के चल पड़ते हैं एक दिशान निर्धारित करके चल पड़ते हैं कदम से कदम मिलाकर कंदे से कंदा मिलाकर अगर चल पड़ते हैं तो चुनवतियां कितनी भी क्यों नहो अभाव की मात्रा कितनी हित्तिवर क्यों नहो समसाधनों के लिए जूजने की नौबत हो तो भी हर चुनोती को पार करते हुए हम सम्रद्ध भारत बना सकते हैं हम 2047 विट्सीज भारत का लक्ष प्राप्त कर सकते हैं अगर 40 करोर देश्वासी अपने पुर्शार्थ से अपने समर्पर्श अपने चार्थ से अपने बलिजान से आजादी दे सकते हैं आजाद भारत बना सकते हैं तो एक सो चानिस करोर देश्वाती उसी भाव से संब्रिद्ध भारत भी बना सकते हैं साथियों वो एक समय था जब लोग देश के लिए मरने के लिए प्रतिबद्द थे और आज़ादी मिली थी आज ये समय है देश के लिए जीने की प्रतिबद्द था अगर देश के लिए मरने की प्रतिबद्द था आज़ादी दिला सकती है तो देश के लिए जीने की प्रतिबद्द था सम्रिद्ध भारत भी बना सकती है साध्यों विक्सित भारत 2047 इस तरफ भाषन के शब्द नहीं है इसके पीछे कठोर परिशन चल रहा है देश के कोटी कोटी जनों के सुझाओं लिये जा रहे हैं और हमने देश वाशियों से सुझाओं मांगे और मुझे प्रसंदता है कि मेरे देश के करोरों नागरी को ने विक्सित भारत 2047 के लिए अंगिनत सुझाओं दिये हैं हर देश वाशी का सपना उसमें प्रतिमिंबित हो रहा है हर देश वाशी का संकल्प उसमें जलगता है युवा हो बुजुर्ग हो गाउं के लोग हो शहर के लोग हो किसान हो कामदार हो दलीद हो आदिवासी हो पहड़ों में रहने वाले लोग हो जंगल में रहने वाले लोग हो शहरों में रहने वाले लोग है हर किसी ने 2047 में जब बेज आजादी का 100 साल मनाएगा तब तक विश्षित भारत के लिए अनमोल सुझाव दिये हैं और मैं जब इन सुझावों को देखता था मेरा मन प्रसंद हो रहा था उन्होंने क्या लिखा कुछ लोगोंने कहा कि दुनिया का स्कील केपिटल बनाने का सुझाव हमारे सामने रखा 2047 विश्षित भारत के लिए कुछ लोगोंने भारत को मैनुफेक्चरिंग का गलोबल हब बनाने के लिए सुझाव दिया कुछ लोगों ने भारत के हमारी उनिवर्सिटी गलोबल बने इसके लिए सुझाओ दिया कुछ लोगों ने ये भी कहा कि क्या आजादी के इतने सालों के बाद हमारा मीडिया गलोबल नहीं होना चाहिए कुछ लोगों ने ये भी कहा कि हमारा स्किल्ड हुआ विश्व की पहली पसंद बनना चाहिए कुछ लोगों ने सुझाओ दिया भारत को जल्द से जल्द जीवन के हर छेत्र में आत्मंदिर भर बनना चाहिए कई लोगों ने सुझाओ दिया कि हमारे किसान जो मोटा अनाच पादा करते हैं जिसको हम स्री अन्न कहते हैं उस सूपर फूर को दुनिया के हर डाइनिंग टेबल पर पोँचाना है हमें विश्व के पोशन को भी बल देना है और भारत के छोटे किसानों के भी मजबूती देनी है कई लोगों ने सुझाव दिया कि देश में स्थानी अस्वराज के संउत्ताव से ले करके अनेक की काईया है उन सब में गवर्नन्स के रिफॉर्म की बहुत जरूरत है कई लोगों ने लिखा कि न्याय के अंदर जो विलंब हो रहा है उसके प्रति चिंता जाहिर की और ये भी कहा कि हमारे देश में न्याय व्यवस्ता में रिफॉर्म की बहुत बड़ी जरूरत है कई लोगों ने लिखा कि कई ग्रिन फिल्ड सिडिज बनाने की अब समय की मांग है किसे ने बढ़ती हुई प्राकृति आपदाओं के बीच शासन प्रतासन में कैपेसिटी बिल्डिंग के लिए एक अभ्यान चलाने का सुझाव दिया बहुत सारे लोगों ने ये सपना भी देखा है कि अंतरिक्ष में भारत का स्पेस टेशन जल्द से जल्द बनना चाहिए किसे ने कहा भारत की जो परमपरिक ट्रेडिशनल मेडिसिन है हमारी आउसदी है दुनिया जब आज होलिस्टिक हेल्ड केर की तरफ जा रही है तब हमें भारत की परमपरिक आउसदिया और मेलनेस हब के रुपे भारत को विक्सित करना चाहिए कोई कहते है कि अब देर नहीं होने चाहिए भारत जल्द से जल्द दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी एकॉनों भी बनना चाहिए साथियों मैं इसलिए पढ़ रहा था कि मेरे देश वाक्षियों ने सुझाव दिये मेरे देश के सामाने नागरिक ने ये सुझाव हमें दिये है मैं समझता हूँ जब देश वाक्षियों की इतनी विशाल सोच हो देश वाक्षियों की इतने बड़े सपने हो देश वाक्षियों की इन बातों में जब संकल्प जलते हो तब हमारे भीतर एक नया संकल्प द्रड़ बन जाता है हमारे मन में आत्म विस्वात नहीं उचाई पर पहुंच जाता है और साजियों देश वाच्यों का ये भरोसा सिरब कोई intellectual debate नहीं है ये भरोसा अनुभव से निकला हुआ है ये विश्वास लंबे कालखन के परिशम के पैदावर है और इसलिए देश का सामान ने मान भी याद करता है जब लाल किले से कहा जाता है कि हिंदुस्तान के 18,000 गाउं में समय सिवा में बिजली पहुंचाएंगे और वो काम हो जाता है तब भरोसा मजबूत हो जाता है जब ये तैय होता है का आजहादी के इतने सालों के बाद भी डाई करोर परिवार ऐसे हैं जहां बिजली नहीं है वो अंदेरे में जिंदी की विविजारते हैं डाई करोर घरों में बिजली पहुच जाती है तब सामान ने मानवी का भरोसा बढ़ जाता है जब दार किर्ज़ स्वच्छ भारत की बात कही जाए तब इस देश के अगरीम हरोर पंगीती में बैटे विए लोग हो गाउं के लोग हो गरीब बस्ती में रहने वाले लोग हो छोटे छोटे बच्चे हो हर परिवार के अंदर स्वच्छता क्या वातवर मन जाए स्वच्छता की जर्चा हो स्वच्छता के संधन में एक दूसरे को रोख टोकने का निरंतर प्रयात चलता रहे मैं समझता हूँ कि ये भारत के अंदर आई हुई नई चेतना का प्रतिविम है जब देश के सामने लाल के लिए से कहा जाए कि आज हमारे परिवारों में तीन करोर परिवारे से हैं जिरके घर में नल से जल मिलता है आवशक है हमारे इन परिवारों को पीने का शुद्ध पानी पहुँचे जल जीवन मिशन के तहट इतने कम समय में नए बारा करोर परिवारों को जल जीवन मिशन के तहट नल से जल पहुँच रहा है आज पंदरा करोर परिवार इसके लाभारती बन चुके है हमारे कौन लोग बंचित थे इन वेवस्ताओं से कौन पीछे रह गए थे समाज के अगरिम पंक्ति के लोग इसके लिए अभाव में नहीं जीते थे मेरे दलीत, मेरे पीडीत, मेरे शोशीत, मेरे आदिवासी भाईबेन मेरे गरीब भाईबेन, मेरे जुगी जो अपनी में जिन्दगी गुजारने वाले लोग बोई तो इन चीजों के अभाव में जी रहे थे हमने अनेएक ऐसे प्राथ्वीक में आवस्ताओं की पूर्ती के लिए जो प्रयास किया और उसका परिणाम हमारे इन सारे समाज के बंदूओं को मिला है हमने वोकल फ़र लोकल का मंत्र दिया आज मुझे खुसी हैं कि वोकल फ़र लोकल ने अर्थ तंत्र के लिए एक नया मंत्र बन गया है हर डिस्ट्रिक अपनी प्यदावर के लिए गर्व करने लगा है वन डिस्ट्रिक वन प्रोड़क का माहुल बना है अब वन डिस्ट्रिक वन प्रोड़क को वन डिस्ट्रिक का वन प्रोड़क एक्सपोर्ड कैसे हो उस दिशा में हर जीले सोचने लगे है renewable energy का संक्ट पर लिया था G20 समों के देशों ने जितना किया है उससे जाँदा भारत ने किया है और भारत ने उर्जा के खेत्र में आत्मनिर भर मनने के लिए global warming की चिंताओं से मुक्त पाने के लिए हमने काम किया है सात्यों देश गर्व करता है आज जब फुनकेक की सभलता को लेकर पूरा विश्व भारत से कुछ सीखना समझना चाहता है तब हमारा गर्व और बढ़ जाता है सात्यों हम कैसे भूल सकते हैं कोरोना के वो संकिट काल विश्व हमें सबसे तेज गती से करोरों लोकों को वेक्सिनेशन का काम हमारे इसी देशों में हुआ यही देश है जो कभी आतताई आतंकवादी हमें आकर के मार के चले जाते थे जब देश की सेना सर्जिकल स्ट्राइल करती है जब देश की सेना एर स्ट्राइल करती है तो देश के नौजमानों का सीना उंचा हो जाता है तन जाता है गर्व से भर जाता है और यहीं बाते हैं जो आज 140 करोर देश वाच्यों का मन गर्व से भरा हुआ है आत्म विश्वास से भरा हुआ है साथियों इन सारी बातों के लिए एक सुविचारित प्रयास हुआ है रिफोम की परंपरा को सामर्थ दिया गया है नक्कर तरीकों के नक्कर नक्ष को लेकर के और जब राज नितिव नेत्रुत्व की संकल पर शक्ति हो दड़ विस्मात हो जब सरकारी मशिनरी उसको लागू करने के लिए समर्पन भाव से जुड़ जाती है और जब देश के हर नागरी उस सपने को पूरा करने के लिए जन भागी दारी करने के लिए जन अंदोलन बनाने के लिए आगे आता है तब हमें निस्षित प्रणा मिलता ही रहता है मेरे प्यारे देश वास्यों हम यह न भ होती है चलती है अरे यारे तो चलेगा अरे हमें क्या मेहनत करने की जरूता है अरे मामला है आज ने पेड़ी दिखेगी अरे हमको मोका मिला है यार मोच कर लो आगे वाला आगे का जाने हमें क्या कर रहा है हम अपना समय निकाल दे अरे नया करने जाओंगे और कोई बबाल यही का माहूल पंगया था झो है उसे गुजाना कर लो यही का माहूल बन गया था और लोग तो कहता है धर छोड़ों आप किछ होने वाला नहीं है चलों ऐसा यही दा है जोंडि बमर घार हमें इस मांसित्पा को तोड़ना था हमें विश्वास से भरना था और हमने उजी सामें प्रयाह किया कई लोग तो कहते थे अरे अगली पीड़ी के लिए काम हम अज़ी से क्यों करें हम तो आज का देखे लेकिन देश का सामान ने नागरी ये नहीं चाहता वो बडलाव के इंतजार में था वो बडलाव चाहता था उसकी ललक थी लेकिन उसके सपनों को किसी ने तवज्जू नहीं दी उसकी आशा अकानशाओं को पेश्चाओं को तवज्जू नहीं दी गई और उसके कारण वो मुसिबतों को जेलते हुँ गुजारा करता रहा वो रिफॉर्म्स का इंतजार करता रहा हमें जिम्मेदारी दी गई और हमने बड़े रिफॉर्म्स जमीन पर उतारे गरीब हो मड़े क्लास हो हमारे वंचीत लोग हो हमारी बरती जती शहरी आबादी हो हमारे नवजवानों के सपने हो संकल्प हो अकांचाय हो उनके जीवन में बड़लाव लाने के लिए रिफॉर्म का बार्ख हमने चूना और मैं बेश वाच्यों को विश्वाच दिलाना चाहता हूँ रिफॉर्म के प्रति हमारी जो प्रतिबत्ता है वो पिंक पेपर के एडिटोरियल के लिए सिमित नहीं है हमारे रिफॉर्म की ये प्रतिबत्ता है वो चार दिन की वहवाही के लिए नहीं है हमारी रिफॉर्म की प्रक्रिया किसी मजबूरी में नहीं है देश को मजबूती देने के इरादे से है और इसलिए मैं आज क्या सकता हूँ रिफॉर्म का हमारा मार्क एक प्रकार से ग्रोप की ब्ल्यूप्रिंट मनी हुई है ये हमारा रिफॉर्म ये ग्रोप ये बढ़्याओ ये सिरफ डिबेट कलब के लिए इंटलेक्ट्वल सुसाइटी के लिए एक्सपर्ड लोगों के लिए सर्फ चर्चा का विश्य नहीं है साथ क्यों हमने राजनीती मजबूरी के कारण नहीं किया है हम जो गिल्टी कर रहे है और राजनीती का भागा गुना करके नहीं होते हैं हमारा एक ही संकल्प होता है नेशन फर्स्ट नेशन फर्स्ट रास्तहित सुप्रेम ये मेरा भारत महान बने इसी संकल्प को लेकर करके हम कदम उठाते हैं साथियों जब भी फॉर्म की बात आती है एक लम्वाट परिवेश है अगर मैं उसकी चर्चा में चला जाऊंगा तो साइब गंटों निकल जाएंगे लेकिन एक छोटे सा उधान देना चाहता बैंकिंग सेतर में जो रिफार्म हुआ आप सोचिए बैंकिंग सेतर का क्या हाल था नविकास होता था नविस्तार होता था भी स्वाद बढ़ता था इतना ही नहीं चिस प्रकार की कारणा में चले उसके कारण हमारे बैंक संकटों से गुजर रहे थे हमने बैंकिंग सेक्टर को मजबूत बनाने लिए अनेक भी रिफार्म किये और आज उसका कारण हमारी बैंक विश्व में जो इनी गुनी मजबूत बैंके हैं उसमें भारती बैंकों ने अपना स्थान बनाया है और जब बैंक मजबूत होती है तब फॉर्मल एकोनोमी की ताक़त भी बढ़ती है जब बैंक की बहुता बन जाती है जब सामाने खास करके मद्यमबर के परिवार की जो requirement होती है उसको पूरा कदय की सबसे बड़ी ताक़त बैंकिंग सेक्टर में होती है अगर उसको होम लोन चाहिए उसको वेहिकल का लोन चाहिए मेरे किसान को ट्रेक्टर के लिए लोन चाहिए मेरे नव जवानों को स्टार्ट अप के लिए लोन चाहिए मेरे नव जवानों को कभी पढ़ने के लिए एडुकेशन के लिए लोन चाहिए किसी को विदेश दाने के लिए लोन चाहिए ये सारी बाते उसे संबव होती है मेरे तो खुची है कि मेरे पशु पालग भी मेरे मज़ी पालग करने वाले भाई बहन भी आज बैंकों से लाब ले रहे मुझे खुची है मेरे रेडी पट्री वाले लाखो भाई बहन आज बैंक से साथ जूर करके अपनी नई उचायों को प्राप्त कर रहे हैं और विकास के दिशा में वो भागीदार बन रहे हमारे मसमिस हमारे लगूप दियों के लिए तो बैंक एक सबसे बड़ी सहायख होती है उसको रोज मर्रा पैसों की जरूत होती है अपने नित्यमर्जित प्रप्रगति के लिए और उस काम को हमारी मजबूत बैंकों के कारणा संबव हुआ है साथियों दुर्भागेद हमारे देश में आजादी तो मिली लेकिन लोगों को एक प्रकार चे माई बाप कल्चर से भुज़ना पड़ा सरकार के पास मांगते रहो सरकार के पास हाथ ठालाते रहो होते रहो वही कल्चर डेवलप हुआ था आज हमने गवर्णनस के इस मोडेल को बदला है आज सरकार सरकार खुद लाभारती हितार्थी के पास जाती है आज सरकार खुद उसके घर गैस का चुला पहुँचाती है आज सरकार खुद उसके घर पानी पहुंचाती है, आज सरकार खुद उसके घर बिजली पहुंचाती है, आज सरकार खुद उसको आर्थिक मदद दे करके विकांस के नए आयामों को चरकार नेकले प्रेलित करती है, पोक्साइद करती है, आज सरकार खुद नव जबान के स्क लिगति की राह को चुनना चाहते हैं। साथियों देश में नई व्यवस्ताइब बन रही है। देश को आगे ले जाने के लिए अनेक बीत नीतियों को अनेक बीत पालिसिस को निरंतर बनाया जाया है। और नए सिस्टिम पर देश का भरोसा भी बढ़ता रहता है। निरंतर बढ़ता रहता है। आज जो बिस पचीस साल का नवजवान है। जो दस साल पहले जब बारा पंदरा साल की उमर का नवजवान था। उसने अपनी आखों के सामने ये बड़लाब देखा है। दस साल के भीतर भीतर उसके सपनों को आकार मिला है। धार मिली है और उसके आत्मे विश्वास में एक नई चेतना जगी है। और वही देश का एक नया सामर्त के रुपे उभरना रहता है। आज विश्ववर में भारत की साख बड़ी है। भारत के प्रति देखने का नज देरिया बड़ला है। आज विश्व में युवाओं के लिए संभावनाओं के द्वार खुले हैं। रोजगार के अंगिनत नए अवसर चुसाइद आ जादी के इतने सालों के बाद भी नहीं आये थे। वो आज उनके दर्वाजे पर दस्तक दे रहे। संभावनाओं ब्रदेश का नव जवान इंक्रिमेंटल प्रगति में विश्वात नहीं करता है। ब्रदेश का नव जवान चलांग मारने के मूड में है। वो चलांग मारके के नई सिद्धियों को प्राप्त करने के बूड में है। मैं कहना चाओंगा भानत लिए गोल्ड ने रहा है। बेल्षृ की परिशितियों के तुलना में मि देखें ये गूर्ड नेरा है ये हमारा सुवनिम कालखंड है मेरे त्याने देश वाजयों ये आवस्र आमें जाने नहीं देना है ये मोका हमें जाने नहीं देना चाहिए और इसी मोके को पकड़ करके अपने सपने और संकल्पों को लेकर करके चल पड़ेंगे तो हम देश की स्वाणिम भारत की जो अपेक्षा और हमें दिशिद भारत का 2047 का लक्ष हम पूरा करके रहेंगे हम सद्यों की बेडियों को तोड़ करके निकले हैं आज तुरिजम का खेत्र हो, MSMS का खेत्र हो, education हो, health 시ector हो, transfer सेक्टर हो, खेती और किसानी का सेक्टर हो, हर सेक्टर में एक नया आध्यूनिक सिस्टिम बन रहा है हम विश्व की best practices को भी आगे है रखते हुए हम हमारे देश की परिश्चित्यों के अनुसार आगे बढ़ना चाहते हैं हर सक्टर में आधुनित्ता की जरूरत है मैपन की जरूरत है टेक्नोलोजी को जोनने की जरूरत है और हर सक्टर में हमारी नई नीतियों के कारण इन सारिक शेत्रों में एक नया सपोर्ट मिल रहा है नई ताकत मिल रही है हमारे सारे अवरोध हटे हमारी बंदी से दूर हो हम पूरे सामर्ज़ के साथ चल परे ठील उठे सपनों को पा करके रहे सिद्धी को हम अपने नीकर देखे हम आक पसाथ करें उस दिशा में हम चलना है अब आप देखिए कितना बड़ा बड़ा हो रहा है मैं एकना जमिनिस्टर की बात करूँ विमेन सेल्फ हेल्फ गुरूप आज दस सार में हमारे दस करोर बहने विमेन सेल्फ हेल्फ गुर्फ में जूड़ी है दस करोर नई बहने हमें गर्व हो रहा है कि हमारे सामान्य परिवार की गाउं की दस करोर महिला आर्थिक रुप से आत्मनिर्भर बन रही है परिवार की निर्णे प्रक्रिया की हिस्दार बनती है एक बहुत बड़ी सामाजी परिवरतं की गारंटेशे करकाती मुझे गरवा ही बात पर लेकिन साथ साथ मुझे गरवा इस बात का भी है के हमारे CEO आज दुनिया भर के अंदर अपनी धाग जमा रहे हैं भारत के हमारे CEO विश्व भर में अपनी धाग जमा रहे हैं हमारे लिए खुजी दिवात है कि एक तरफ मेरे CEO दुनिया भर में नाम कमा रहे हैं भारत का नाम बढ़ा रहे हैं तो दूसरी तरफ Women's Self-Hour Group से एक करोड मेरी सामान ने परिवार की माताय बेने लखपती दीदी बनती है मेरे लिए ये भी उतना ही गर्वी की बाद है अब हमने Self-Hour Group को 10 लाग रुपए से 20 लाग रुपए देने का निरे किया है अब तो 9 लाग करोड रुपए बैंकों के माध्यम से हमारे इन Women Self-Hour Group को मिले हैं और जिसके मदद से वो अपने अनेक विट कामों को बढ़ावा रहे हैं मेरे साथियों मेरे नव जवान इस तर सेक्टर एक फ्यूचर है हमारे साथ जुड़ा हुआ एक महत्तों पहलू है हम उस पर भी बल दे हैं हमने स्पेस सेक्टर में बहुत रिफॉर्म किये हैं जिन बंधनों में हमने स्पेस सेक्टर को बांद के रखाता हैं उसे हमने खोल दिया है हाँ सेंकों स्टार्ट अप स् वाइबरेंट बनता जाता हमारा स्पेस सेक्टर भारत को एक शक्ति शाली राष्ट बनाने का एक महत्वपुन अंग है और हम इसको दूर की सोच के साथ मजबुती दे रहे हैं आज प्रावेट सेटलाइट प्रावेट रॉकेट लांच हो रहे हैं ये गर्व की बात हैं आज मैं कह सकता हूँ जम नीती सही होती है नियत सही होती है और पूर्ण समर्पन से राष्ट का कल्यान यही मंत्र होता है तो निश्चित प्रावन हम प्राव्त करके रहते हैं मेरे प्यारे देशवास्चियों आज देश में नए अवसर बने तो मैं कह सकता हूँ दो चीजे और हूँ जिसने विकास को एक गती दी है विकास को एक नई शलांग दी है और यह है पहला है आधुनिक इंफ्रास्रेक्टर का दर्बान हमने इंफ्रास्रेक्टर को आधुनिक बनाने के दिशा में बहुत बड़े कदम उठाए है और दूसरी तरफ सामान ये मानवी के जीवन में जो बादाएं है इस जो लिविंग का हमारा जो सपना है उस पर भी हमने उतना ही बल दिया है पिछले एक दसक में गौर्णमेंट करेक्टिविटी हो गाउं गाउं नए स्कूल बनाने की बात हो जंगलों में स्कूल बनाने की बात हो दूर सुदूर इलाकों में हस्पताल बनाने की बात हो आरों के मंदिर बनाने की बात हो मेडिकल कॉलेजों का काम हो अईश्मान आरों के मंदिरों का निर्मान चलता हो साथ हजार से जाता अमर्त सरोवर बने हो दो लाग पंचायतों तक अप्टिकल फाइबर नेटवर्क पहुंचा हो नहरों का एक बहुत बड़ा जाल बिछाया जा रहा हो चार करोर पके घर बनना गरीबों को एक नया आस्रे मिलना तीन करोर ने घर बनाने के संकप के साथ आगे बढ़ने की हमारी कोशिज हो हमारा पुर्वी भारत नौर्टिस्ट उसका इलाका आज इंफ्रासेक्टर के लिए जाने जाना लगा है और हमने ये जो काया कल्प किया है उसका सब्से बड़ा राप समाएत के उन वर गोतर हम पहुंचे हैं जिब ग्रामिन सरके बहाँ बनी है जिनकी तरब कोई देखता नहीं था जिस इलाकों को नहीं जेकता था जिन गावों को नहीं जेकता था दली थो, पीडी थो, छोची थो, वंची थो, पिछले हो, आदिवासी हो, जंगल पर रहने वाले हो, दूर सुधूर पहड़ों पर रहने वाले हो, सीवा वर्तिस्थान पर रहने वाले हो, हमें उनकी आवश्यक्ता की पूर्ति की है, हमारे मच्वारे भाईबैनों की आवश शेली में रहा है और उस सबसे सबसे बड़ा लाब मेरे युवाओं को होता है उनको नए-ने और अउसर मिलते हैं नए-ने छेत्र पःकादम रखने का उसके लिए संभाववनाई बन जाती है और भही तो सबसे ज़्यादा रोजगार दे रहा है और सबसे ज़्यादा रोजगार प्राप्त करने का अवसर इनी समय में उनको मिला है हमारा जो मद्निंबर के परिवार है मद्निंबर के परिवार को क्वालिटी ओफ लाइफ वो स्वाभावी को इसके अपेक्षा रहती है वो देश के लिए बहुत देता है तो देश का भी दाइत्व है कि उसकी जो क्वालिटी ओफ लाइफ पर जो उसके पेक्षा है सरकार की कषिनाईयों से मुक्ति की उसकी जो पेक्षा है उसको पूर्ण करने लिए हम निरन तक प्यात करते हैं और मैंने तो सपना देखा है कि 2047 जब विक्सित भारत का सपना होगा तो उसकी एक ही काई ये भी होगी कि सामान्य मानवी के जीवन में सरकार की दखले कम हो जहां सरकार की जरुष हो वहाँ अभाव रहो और जहां सरकार की बेव कारण प्रभाव भी नहो इस प्रकार की ववस्ताग पर हम प्रतिवर्दीत है मेरे प्यारे देश वाचियो हम जरुत छोटी छोटी जरुतों पर भी ध्यान देते है हम छोटी छोटी आवस्त्तों पर ध्यान देते है और उसको लेकर हम चलते है चाहे हमारे गरीब का घर का चूला जलता रहे गरीब की माँ को कभी आंसु पी करके सोना न पड़े और इसके लिए मुप्ति लाग की योजना हमारी चल रही है बिजली पानी येस अब सैचुरेशन के मूड पर है और जब हम सैचुरेशन की बाग करते हैं वो शत प्रतीशत होता है जब सैचुरेशन होता है तो उसको जाती वाद का रंग नहीं लगता है जब सैचुरेशन होता है तो उसको में पन ठीकता का रंग नहीं लगता है जब saturation का मंत्र होता है तब सच्चे अर्थ में सबका साथ सबका विकास का मंत्र साकार होता है लोकों के जीवन में सरकार की दखल कम हो उस दिशा में हमने हजारों compliances के लिए सरकार की सामाने मानवी पर बोज डालती थी उन सारे compliances को दूर किया हमने देशवाशियों के लिए देश हजार से जादा कानूनों को खत्व कर दिया ताकि कानूनों की जंजाल के देशवाशियों को फस्तना न पड़े हमने छोटी छोटी घल्कियों के कारण ऐसे कानून बने थे उनको जेल पे अदर तकेल दिया जाए हमने उन छोटे छोटे कानूनों से जेल जाने के जो परंपराय थी उन सारे कानूनों को नश्ट कर दिया और कानूनों को जेल बेजने के प्रावदान को व्यवस्ता से बाहर कर दिया है आज हमने जो आज़ादी की विरासत की विरासत के गर्वे की बात हम जो करते है सद्वियों से हमारे पास जो criminal law थे आज हमने उसको नए criminal law जिसको हमने नय सहीता के रूप में और जिसके मूल में दन्न हैं पर नागरी को नय इस भाव को हमने प्रबल बनाया है ease of living भाने लिए देश को आपी mission में काम करे है हर level पर मैं सरकार के प्रतिनी जोग का आवान करता हूँ मैं जन्व प्रतिनी ती वो किसी भी दल के क्योंन हो किसी भी राज्य के क्योंन हो सबसे आगरों करता हूँ कि हमने mission mode में ease of living के लिए कदम उठाने चाहिए इस्टान सान पर आपको छोटी शोटी दिक्कते होती हैं, आप उसके solution को लेकर के सरकार को चिठी लिखते रहे हैं, सरकार को बताइए कि बिना कारण की कठिनाई आए, उसको दूर करने से कोई नुक्सान नहीं है, मैं पक्का मानता हूं, आप सरकार एस सम्वेधन सिल हैं, हर सरकार स्थान ये स्वाराच के समस्ता होगी, या राज्य सरकार होगी, या केंदर सरकार होगी, उसको तवज्जु देगे, गवनेंस में रिफोम्स, यह हमें विक्सित भारत एट पेंटी फोर्टी सेवन के सपने के लिए, हमने उसको जोड लगा करके आगे बढ़ाना ताकि सामाने मानवी के जीवन में अवकासि अवकासमत्त मेझा हो रुकावटे खत्मु ही खत्म होती चली जाए, नागरिकों का डिग्निटी आप सेटीजन नागरिकों के जीवन में सम्मान मिले, डिलिवरी के समझ में कभी किसी को यह कहने की मौबत नाया, कि यह तो मेरा हक ठक मुझे मिला नहीं उसको खोजना न पड़े सरकार के गवर्नस में डिलिवरी सिस्टिम को और मजबूती चाहिए आप देखिए देश में जब हम रिफॉर्म की बात करते हैं आज देश में करीब करीब तीन लाख समस्ताइ काम करिये चाहिए पंचायत हो नगर पंचायत हो नगरपाली का हो महानगरपाली का हो यूटी हो स्टेट हो डिस्टिक हो कि छोटी मोटी तीन लाख करीब करीब काईया है अगर हमारे तीन लाख की काईयों को मैं आज आवान करता हूँ कि अगर आप साल में अपने स्तर्पन जीन चीजों की जरुते सामान ने मानवी के लिए दो रिफोर्म करें जादा नहीं कह रहा हो मेरे साथियों एक पंचायत हो ये राच्चे सरकार हो कोई भी भाग हो सिरफ एक साल में दो रिफोर्म और उसको जमीन पर उतारें आप देखिए हम देखते ही देखते ही एक साल में करीब परी 25-30 लाख रिफोर्म कर सकते हैं जब 25-30 लाख रिफोर्म हो जाए तब सामान ने मानवी का विश्वास कितना बढ़ जाएगा उसकी शक्ती रास को नई उचाई पर ले जाने में कितनी काम आएगी और इसलिए हम अपने स्थर पर होती है चलती से मुक्ति पाकर के बदलाओं के लिए आगे आए हिम्मत के साथ आगे है और सामान ने मानवी की जरुत चोटी चोटी जरुत होती है पंचाइट लिबल प हमारे देश वाचियों आदेश आकांग्छाओं से भरा हुआ है हमारे देश का नवजवान नई सिद्धियों को चुमना चाहता है नए नए सिखरों पर वो कदम रखना चाहता है और इसलिए हमारी कोशिज है हर सक्तर में कार्य को हम गती दे हैं तेज गती दे और उसके बारा पहले हम हर सेक्टर में नए आउसर पैदा करें दूसरा इस बदलती हुए ववस्ताओं के लिए जो सपोर्टिम इंफ्रसेक्टर चाहिए उन इंफ्रसेक्टर पर हम बदलाओ के मजबूती देने के दिसा में काम करें और तीसरी बात है नाग विक्ता दें उसको बल दें इन तीनों भारत में एक एस्प्रेशनल सुसाइटी का निर्माण किया है अब इसके प्रणाम सरूप आज समाज खुद एक विश्वास से भड़ा हुआ है हमारे देश वास्चों के आकांशा है उनके एस्प्रेशन्स हमारे नव जबानों की उर्या हमारे देश के सामर्थे के साथ जोड़ करके हम आगे बढ़ ले की एक लिलख ले करके चल रहे है मुझे पी स्वाव है रोजगार और स्वरोजगार नए रिकॉर्ड के आउसर पर हम काम किया है प्रति व्यक्ति आज आज दोगुनी करने में हम सभल हुए हैं ग्लोबल ग्रोथ में भारत का योगडान बढ़ा है बारत का एक्पोर्ट लगातार बढ रहा है विधेसी मुद्रा भंडार लगातार बढ़ा उए है पहले से दोगुना पहुंचा है ग्लोबल संसानों का भारत के पति भरोसा बढ़ा है मुझे विश्वात है भारत की दिशास है भारत की गती तेज है और भारत के सपनों में सामर्थ है लेकिन इस सब के साथ संबेदन सिल्का का हमारा मार्ग हमारे लिए उर्जा में एक नई चेतना भरता है ममभाव हमारे कारे के शैली है समभाव भी चाहिए ममभाव भी चाहिए उसको ले करके हम चल रहें साथियों मैं जब करोना काल को याद करता हूं करोना की बेशिविक महमारी के भीच सबसे तेजी से इकamarी को बहतर बनाने वोला कोई देश है तो वो देश भारत है तब लगता है कि हमारी दिशा सही है जब जात पात मत पंत उपर उठकर हर गर्थिरंगा फैराये जाता है तब लगता है देश की दिशा सही है आज पुरा देश तिरंगा है हर गर्थिरंगा है न कोई जात है न कोई पाथ है न कोई उर्च है न कोई नीच है सबी भारती है यही तो हमारी दिशा की ताकत है जब हम पतीश करों लोगों को गरीबी से बाहर निकालते हैं तब हमारा विश्वास पक्का हो जाता है कि हमने गती को बराबर मैंटेन किया है और सपनों को साकार करना अब दू लोकिक परदा कर रहे हैं बरावी कर ले लगे हैं तो हमें लगता है कि हमारी दिशा और गती दोनों सामर्दवान हैं जब हमारे उन आधी वासिसाथियों को वो मदद मिलती है पी-म जन्मन के द्वारा उनको जो योजना है पहुची थी आबादी बहुत छोटी है लेकिन बहुर दोल सुर्दूर इलाकों में छुट-पुट-पुट-पुट परिवार रहते हैं अमने उनको खोच के निकाला है उनके लिए चिंता की है तब लगता है कि सम्वेदन सिल् तब संतोष कितना मिलता है वर्किंग मुमेंट के लिए पेड मेटनिटी लीव बारा हपते से बढ़ा करके 26 हपते कर देते हैं तब नारी का सम्मानी करते इतना नहीं है नारी के पर दिए सम्वेदन सिल्भावत निर्णे करते इतना है नहीं लेकिन उसके गोद में जो बिनना को हम करते हैं जब मेरे दिव्यांग भाई बहन भारतिये साइन लेंग्वेज की बात हो या तो सुगं में भारत का भियान हो उसको लगता है कि मेरी भी डिगनीटी है मेरे पते सम्मास सम्मान के भाव से देखता है और और पर अलम्पिक में तो हमारे खिलाडी नही नहीं ताकत दिखाने लगे हैं तब लगता है कि यह जो मेरा ममभाव है हम सबका ममभाव है उसकी ताकत दजराती हैं हमारे ट्रांस जेंडर समाज के पती हम जीस सम्मेदना के साथ नेने बना रहे हैं हम नेने कानून बना रहे हैं उनको सम्मान का जीवन देने के लिए हम प्रयास कर रहे हैं तब बड़लाव के हमारी दिशा सही दिखता है सेवा भाव से किये गए इन कामों का जो त्रिवीत बार्गों से हम चले हुए इन कामों का एक सीधा सीधा लाफ आज उसके परड़ाम के रूप में हमें नजर आ रहा है साड़ साल बाद लगातार तीसरी बार आपने हमें देश सेवा का मोका दिया है मेरे 140 करोर देश वासी आपने जो आशिरवाद दिये हैं उस आशिरवाद में मेरे लिए एकी संदेश हैं जन जन की सेवा हर परिवार की सेवा हर खेत्र की सेवा और सेवा भाव से समाज की शक्ति को साथ ले करके विकास की नई उचाईओं पर पहुचना 2047 विक्सित भारत के सपने को ले करके चलना उसी एक संदेश को ले कर मैं आज लाल किले की प्राचीर से हमें आसिरवात देने के लिए मैं कोटी कोटी देश वासियों का सर जुका करके आभार व्यक्त करता हूँ मैं उनके प्रती नत मस्तफ होता हूँ और मैं उनको विश्वास दिलाता हूँ कि हमें नई उचाईयों को नए जोस के साथ आगे बढ़ना है हमें सिर्फ जो हो गया है उस संतोश मान करके बैठने वाले हम लोग नहीं है वो हमारे समस्कार में नहीं है हम कुछ और करने के लिए कुछ और आगे बढ़ने के लिए और कुछ और नहीं उचाईयों को पार करने के लिए हम आगे बढ़ना चाहते है विकास को सम्रुद्धी को सप्रों को साकार करने को संकल्प को ले जीवन खपाने को हम अपना स्वभाव बनाना चाहते हैं देश वात्यों का स्वभाव अव्यनारा चाहते हैं मेरे पैरे देश वात्यों आज नई सिक्षा नीती बहुत एक मात्रों में कई राच्यों ने उसको अच्छा इनिसेटिव लिये हैं और उसके कारण आज एक 21 सजी के अनुरूप हमारी सिक्षा व्यवस्ता को जो अंबल देना चाहते हैं और विश्षीद भारत के सपने के लिए जिस प्रकार से मालव समूत तयार करना चाहते हैं नई सिक्षा नीती बहुत बड़ी भूमिक आदर मैं नहीं चाहता हूँ कि मेरे देश के नौजवानों को अब विदेशों में पढ़ने के लिए मजबूर होना पड़े मद्दंबर के परिवार के लाखो करोरो रुपिया बच्चों को विदेश पढ़ने के लिए भेजने में खर्ट हो जाए हम यहाँ ऐसी सिक्षा व्यवस्ता का विक्सित करना चाहते हैं कि मेरे देश के नव जबानों को विदेश जाना न पड़े मेरे मद्दंबर गए परिवारों को लाखो करोरो रुपिया खर्ट करना न पड़े इतना ही नहीं ऐसे समस्तान निर्मान हो ताकि विदेशों से लोग भारत के अंदर मुंगा मुंग मुढे अभी अभी हमने बिहार का हमारा गवर प्रदित्यात रहा है नालंदा उनिवर्सिटी का अपना निर्माण किया है फिर से एक बार नालंदा उनिवर्सिटी काम करना शुरू कर दिया है लेकिन हमें सिख्षा के छेत्र में फिर से एक बार सद्यों पुराने उस नालंदा स्पिरीट को जगाना होगा उस नालंदा स्पिरीट को जीना होगा उस नालंदा स्पिरीट को लेकर के बड़े विश्वात के साथ विश्वकी ग्यान की परंपराओं को नई चेतना देने का काम हमें करना होगा मुझे पुका विश्वात हैं कि नई शिक्षानिती ने मात्र भाषा पर बल दिया है मैं राज्य सरकारों से कहूंगा मैं देश की सभी समस्थानों से कहूंगा कि भाषा के कारान हमारे देश की टैलेंट को रुकावट नहीं आनी चाहिए मात्र भाषा का सामर्थ हमारे देश के छोटे छोटे गरीब से गरीब मा के बेटे को भी सपने पूरा करने का ताकत देता है और इसलिए हमने हमारी मात्र भाषा में पढ़ाई जीवन में मात्र भाषा का स्थान परिवार में मात्र भाषा का स्थान उसकी और हमें बल देना होगा मेरे प्यारे देश्वासियों जिस प्रकार से आज बिश्वकां मैं बढ़लाओं नजर आ रहा है और तब जाकर के स्कील का महत्म बहुत बढ़ गया है और हम स्कील को और नहीं एक तागत देना चाहते हैं हम इंडिस्ट्री 4.0 को धान में रख करके हम स्कील डेवलप्मेंट चाहते हैं हम जीवन के हर खेत्र में हम एगरिकल्चर सेक्टर में भी केपिसिटी बिल्डिंग करके लिए स्कील डेवलप्मेंट चाहते हैं हम तो हमारा सभाई का खेत्र हो उसमें भी एक नए skill development की और बल देना चाहते है और हम skill idea program को बहुत व्यापक रूप से इस पार लेकर के आए है budget में भी इसका बहुत बड़ा इस budget में internship को भी हमने बल दिया है ताकि हमारे नव जवानों को एक experience मिले उनकी capacity building हो और बाजार में उनका ताकत दिखाई दे उस प्रकारत मैं skill युवानों को तयार करना चाहता हूँ और जिने कई हुआ और दोस्तों आज विश्व की परितितों को देखते हुए मैं साप साप देख रहा हूँ कि भारत का skilled manpower जो है हमारा skillful जो नव जवान है वो ग्लोबल जॉब मार्केट में अमपनी तमक बनाएं हम उस सपने को ले करके आगे चल रहे हैं साथियों विश्व दिश्टेजी से बदल रहा है जीवन के हर शेत्र में science और technology का महत्मय बढ़ता चला जारे बाला हमें science को बहुत बढ़ देना के आवश्यक्ता है और मैंने देखा चंद्रयान की सबलता के बार हमारे school college के अंदर science और technology के प्रती एक नई रूची का मातावन बना है नई दिल्चस भी बढ़ी है तब हमारे सिक्षा संस्तानों ने यह जो मनोभाव बना है उसको नर्चर करने के लिए आगे आना होगा भारत सरकार ने भी research के लिए support बढ़ा दिया है हमने जादा से जादा चैस थापित किये है हमने national research foundation बना करके हमने उसको एक कानूनी परिवेश में ला करके स्थाई रुप से जवस्ता विक्सित की है ताकि research को ले करके निरंतर बल मिले और यह research foundation उसकाम को करे मैंने बड़े गर्व की बात है कि budget में हमने एक लाग करोड रुपिया research और innovation के लिए हमने देने का निरने किया है ताकि हमारे देश के नव जवान के पाथ जो ideas है उस ideas को हम जमीन पर उतार पाएं साथियों आज भी हमारे देश में medical education के लिए हमारे बच्चे बाहर जा रहे हैं वैज़ा का हमने बहुत ज़्यादा मद्दमबर के परिवार के उनके लाखो करोड और उनके खर्च हो जाते है और तब जा करके हमने पिछले दस साल में medical सीटों को करीब करीब एक लाग कर दिया आज मैं करीब करीब पच्चीस हजार युवा हर साल विदेश में medical education के लिए जाते हैं और ऐसे ऐसे देश में जाना पड़ रहा है कभी कभी क्यों मैं सोच सुनता हूँ दहरान हो जाता हूँ और इसलिए हमने ताइक किया है कि अगले पांच साल में medical line में 75,000 नई सीटे बनाई जाएगी मेरे प्यारे देश वाचिया विच्चीज भारत और जब स्वस्थ भारत हो तो आज जो बच्चे हैं उनके पोशन पर आज से ध्यान देने के जरूर पर और इसलिए हमने विक्सित भारत की जो पहली पीडी है उनकी तरफ विशे ध्यान दे करके हमने पोशन का एका भ्यान चला है हमने राश्टिय पोशन मिशन चुरू किया है पोशन को हमने प्राफिक्ता दी है मेरे प्यारे देश वाचियो हमारी क्रिसी व्यवस्ता को ट्रांस्फॉर्म करना बहुत जरूरी है समय की मांग है हम सज्यों से जिस परम्षणतामे दबे हुए है जकड़े हुए है उससे मुक्ति पानी होगी और हमारे किसानों को उसके लिए हम मदद भी दे रहे है हम उसको ट्रांस्फॉर्म करने के दिसा में लगातार काम करते आए है आज आशान रून दे रहे हैं किसानों को टेक्नोलोजी की मदद दे रहे है किसान जो पैदावर करता हूँ उसको value addition के लिए हम काम कर रहे हैं उसके लिए marketing के लिए पूरा प्रबंद करते हैं क्याकि उसको end to end हर जगा पे hand holding की व्यवस्ता हो उस दिशा में हम काम कर रहे हैं आज जब धर्ती माता के प्रती सारा विश्व चिंतित है जिस प्रकार से उर्बरक के कारण हमारी धर्ती माता की शहएद दिनों दिन विगर्चा जा रही है हमारी धर्ती माता की उत्माचक प्रक्षमता खतम होती चली जा रही है कम होती चली जा रही है और दो समाएं मैं मेरे देश के लाखों किछानों का अभार विक्त करना चाहता हूँ, जनोंने प्राकृतिक खेती का रास्ता चुना है और हमारी धर्ती माता की सेवा करने का भी उन्होंने बिड़ा उटाया है। और इस बार बजेट में भी हमने प्राकुर्तिक खेती को बल देने के लिए बहुत बड़ी योजनाओं के साथ बहुत बड़ा बजेट में प्रावधान किया है। मेरे प्यारे देश स्वासियों अज दुनिया के स्थिती मैं देखता हूँ पुरा विश्व होलिस्टिक हिल्ट केर की तरब मुड़ा है और तब उनको आर्गेनिक फूर ये उनकी प्रसं प्रसंद बनी है। अगे को लेकर के आगे चलना चाहते हैं। ताकि ऑर्गेनिक फूर की जो भिश्व की मांग है। उस ऑर्गेनिक फूर का बास्केट हमारा देश कैसे बने। किसानों का जीवन आसान बने। गाउमें टॉप क्लास इंटरनेट कनेक्टिविटी मिले। किसानों को स्वास्त सुविदा हैं मले। किसान के बच्चों को पढ़ने के लिए स्मार्ट स्कूल अवेलेबल हो। किसान के बच्चों को रोजगार उपलब्द हो। छोटी-छोटे खेती के टुकणों पर पुरा परिवारा जीना बना मुश्किल हो रहा है। तब उनके नव जवारों के लिए वो स्कील मिले, ताकि उनके नए रोजगार मिले, नए आयके साधन बने। इसका एक comprehensive प्रयास हम कर रहे हैं। बीते बर्शों में women-led development model पर हमने काम किया है। innovation हो, employment हो, entrepreneurship हो, हर sector में महलाओं के कदम बढ़ते जा रहे हैं। महलाएं सिर्फ भागी जारी बढ़ा रहे हैं। महला नेत्रुत्र दे रही है। आज अनेक खेत्रों में, आज हमारे रक्षा खेत्र में देखिए। हमारा एरफोर्स हो, हमारी आर्मी हो, हमारी नेवी हो, हमारा स्पेस सेक्टर हो। आज हमारी महलाओं का हम दम खम देख रहे हैं। देश के लिए, लेकिन दुसरी तरफ कुछ चिंता की बाते भी आती हैं। और मैं आज लाल किले से, फिर बार एक अपनी पीड़ा व्यक्त करना चाहता हूँ। एक समाज के नाते, हमें गंबीरता से सोचना होगा। जो हमारी माताओं, बेहनों, बेटियों के प्रती जो अत्याचार हो रहे हैं। उसके प्रती देश का आक्रोष है। जन सामाने का आक्रोष है। इस आक्रोष को मैं महसूस कर रहा हूँ। इसको देश को, समाज को, हमारी रवज्य सरकारों को गंबीरता से लेना होगा। महिलाओं के विरुद्ध, अपरादों की जल्द से जल्द जाच हो। राक्षसी कृत्य करने के वालों को, जल्द से जल्द कड़ी सजाँ हो। वो समाज में विश्वात पैदा करने के लिए जरूरी है। मैं ये भी बताना चाहूंगा। कि जब बलातकार की महलाओं पर अत्याचार की घटनाएं घटती हैं, तो उसकी बहुत चर्चा होती हैं, बहुत पचार होता हैं, मिडिया में चाहया रहता हैं। लेकिन जब ऐसे राक्षे सी मनोवृत्ती व्यक्ति को सजा होती है तो वो खबरों में कहीं नजर नहीं आती है कौन में कहीं पढ़ा रहता है अब समय की मांग है कि जिनको सजा होती है उसकी व्यापक चर्चा हो ताकि ऐसा पांप करने वालों को भी डर पैदा हो कि ये सब्सक्राइब बन गई थी सभाव से हम बेश को का मांकना देश के प्रती है कि गवरों के भाव का अभाव होना यह पता नहीं क्यों हमारे जहन में गुज गया था और हम तो कभी-कभी तो लेट आए तो कहते हैं इंडियन रहे शर्प के साथ हम बोल देते थे हैं देश को इन चीजों से हमने बाहर लाने में सफलता पाई किसी जमाने में कहां जाता करे खिलों ने भी बाहर से आते थें वो दिन देखे हमने आज मैं गर्व से कह सकता हूं कि मेरे देश के खिलाओन एं दुनिया के बाजार में अपनी ठमग लेकर करके पहुश रहाए कि फिलोने हमेरे एक्सपोर्ट होने शुडू हुए अन ये चेट हुप चोभाना था हम मॉबाइल फॉन इंपोर्ट करते थे आज 》और ध्यृजर कि अचो मेंटुफानिंग इकोसिन्म बना है बहुत बढ़ा हब बना है और आज हम मोबाइल फॉन दुनिया में एक्सपोर्ट करने लगे है ये भारत की ताकत है साथ यो भविश्भ के साथ से उजवान देखे टेरेट यहां है सारे इस प्रकार के रीसर्च गाम हिंदुस्तान में होते हैं तो अब प्रोडक्शन भी हिंदुस्तान में होगा सेमिकंडुक्टर का काम भी हिंदुस्तान में होगा और हम end to end solution दूरिया को देने की ताकत रखते हैं और हम उसको काई साथ में एक जमाना हमने देखा है तूजी के लिए हम कैसा जंगर्ष करते थे आज हर उपकरा में हम देख रहे हैं हम तेजी से आगे बढ़े और फाउजी चिस तेजी से पुरे देश में रोल आउट हुआ हिंदुतान के करीब-करीब सरीक्षेत्रों में फाउजी पहुँच गया विश्व में तेज गती से फाउजी पहुँचाने में हम आगे रहे हैं और देश साथियों में ने कहा हम रुखने वाले नहीं है फाउजी पे रुख जाना है हमें मंजूर रही है हम सिख जी पर अभी से मिशन बोड में काम कर रहे है और विश्व में हम उसमें भी अपनी धमक जवाएंगे यह मैं विश्वा से कहता हूँ मेरे पहरे साथियों डिफेंस सेक्टर हमारी आदध हो गई थी डिफेंस बजेट कितना ही क्यों हो लेकिन कभी को सोथता नहीं था अगर डिफेंस बजेट बढ़ा तो जाता कहा है डिफेंस बजेट विदेशों से खरीदी में चला जाता था अब हम चाहते हैं हम आत्मनिर्फर बने और मैं हमारी डिफेंस फोर्सिस का रदेश से दन्यवाद करता हूँ उन्हाने हजारों ऐसी चीजे लिस्ट कर दी है उन्हाने ताइक किया एक हम विदेश से नहीं लाएंगे राष्ट के लिए जीना क्या कहते हैं जो हमारे सेना के जमानों ने दिखाया है और उसके कारण डिफेंस के सेक्टर में हम आत्मन निर्फेर होते चले जा रहे हैं आज डिफेंस मेनिफेक्टरिंग में भारत के पहचान बनिये और मैं आज खुशी चे कह सकता हूँ कि जो देश कभी डिफेंस के हर छोटी मोटी चीज बार के लाता था आज दीरे दीरे दुनिया के कई देशों में हम जो डिफेंस के एक्टिमेंट मेनिफेक्टर कर रहे हैं वो हम एक्सपोर्ट करने लगे हैं दुनिया में डिफेंस मेनिफेक्टरिंग हब के रुप में हम दीरे दीरे उभर रहे हैं हम manufacturing खेत्र को बढ़वाद देना चाहते को गिर्योजगार के लिए सर्वाजिक आवश्यक है आज PLI स्कीम को बहुत बड़ाई सफलता मिली है FDI reforms उसने भी हमें बहुत बड़ी ताकत दी है MSM इसको बहुत बड़ा बल मिला है नई व्यवस्ताइ विक्सित हुई है और उसके कान हमारा manufacturing sector हम दुनिया का manufacturing hub बने जिस देश के पास इतिनी नवजवान सक्ती हो जिस देश के अंदर इस सामर्त हो हम manufacturing की दुनिया में भी industry 4.0 में हम बहुत बड़ी ताकत के साथ आगे जाना चाहते है और इसके लिए आवच्छ एक skill development उस पर भी हमने बल दिया है और skill development भी हमने नए moral ताई की है हमने जन भागी दारी को जोड़ा आए ताकि तुरंद requirement के नुसार skill development हम कर सेके और मुझे भी स्वास है मैं लाल के लिए की प्राचीत से कह रहा हूँ वो दिन दूर नहीं होगा जो भारत industrial manufacturing का हब होगा दुनिया उसकी तरफ देखती होगी आज विश्वे की बहुत बड़ी कंपनिया भारत में निवेश करना चाहती है यह चुनाओ के बाद मैंने देखा मैंने तीसरे कारकाल में जितने लोग मुझे मिलने के लिए मांग करें वो ज़्यादा तर निवेशक लोग है विश्व भर के निवेशक है वो आना चाहते हैं भारत में निवेश करना चाहते है यह बहुत बड़ा golden opportunity मैं राज्य सरकारों से आगरा करता हूँ कि आप निवेशकों को आकर सित करने के लिए स्पस्ट निती निधारित कीजिए good governance का अस्वासन दीजिए law and order situation के लिए उनको भरोसा दीजिए हर राज्य एक तंद्र स्परधा में आगया आए राज्य राज्य के बीच निवेशकों कहींचने के लिए परदा होनी चाहिए निवेशकों के लिए ताकि उनके राज्य में निवेशक आएंगे उनके राज्य के नव ज़मानों को स्थानिय रूप से एउसर मिलेगा रोजगार का अउसर मिलेगा नीतियों में परिवर्ता लाना चाहिए तो ग्लोबल रिक्वार्मेंट का अनुसार नीतियों को राज्यों ने परिवर्थित करना चाहिए लैंड की आवस्कता है तो राज्यों ने लैंड बेग बाहनी चाहिए गुड गवर्नन सिंगल पॉइंट पर काम करने के लिए राज्य जितने प्रोएक्टी होंगे जितने ज़्यादा प्र्यास करेंगे जो निवेशक आ रहे हैं वो कभी भी वापिस नहीं जाएंगे सिर्फ बानत सरकार से कामेज होता नहीं है राज्य सरकारों के बहुत बड़ी अवश्यक्ता होती है क्योंकि जो भी प्रोजेक्ट लगने वाला उस राज्य में लगने वाला है उसको हर राज्य के साथ रोजमरा काम पड़ता है और इसलिए मैं राज्यों से आगरे करूंगा कि जब विश्व पूरा भारत की तरब आकर्षित हो रहा है विश्व पूरा भारत में निवेश करने के लिए प्रतिबत्य हो रहा है तब यह हमारा दाइत्व बनता है कि हमारी पुरानी आदते छोड़ करके स्पस्ट नीती के साथ हम आगे आएं देखिए आपको परणाम अपने राज में दिखाई देगा और आपका राज में चमक उठेगा यह मैं आपको विश्वाद देता हूँ साथियों भारत अपनी बेस्ट पॉलिटी के लिए पहचानी जाए यह बहुत जरूरी है अब विश्व के लिए हमें डिजाइन अफ इंड का खेत्रा इंड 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 इंस इंड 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 इ और इसलिए हमें quality पर बल दे करके आगे बढ़ना है हमारे पास talent है design के छेत्रम हैं दुनिया को बहुत को नयाद दे सकते हैं design in India इस आहवान को ले करके हमें अगे चलना है design in India and design for the world इस सपने को ले करके चलना है मैं देख रहा हूँ gaming की दुनिया का बहुत बड़ा market खड़ा हुआ है लेकिन आज भी gaming की दुनिया पर प्रभाव खास करके उन खेलों को बनाने वाले लोग प्रोड़क करने वाले लोग विज़ेशी कमाई होती है बारत के पास बहुत बड़ी विरासत है हम gaming की दुनिया मे बहुत नहीं टालेंट को लेकर करके आ सकते हैं विश्व के हर बच्चे को हमारे देश के बनी हुई gaming की और आकर्षी कर सकते हैं मैं चाहता हूं कि भारत के बच्चे भारत के नौजवान भारत के आईटी प्रोफेशनल्स भारत के एईए के प्रोफेशनल्स वे गेमिंग क दुनिया को लीड करें खेलने में नहीं गेमिंग के दुनिया में हमारे प्रोड़क्त पूरे विश्व में पहुंचने चाहिए और पूरी दुनिया में हमारे एनिमेटर्स काम कर सकते हैं एनिमेशन की दुनिया में हम अपनी दाग जमा सकते हैं हम उद्धिशा में काम करे मेरे पहरे देश वासियों आज विश्व के अंदर ग्लोबल बार्मिक, क्लामेट चेंज हर छेतर में चिंता और चर्चा का विश्य रहता है। मेरे और विश्व को आज से लिए चकीज भी किया है। हम ही हैं जिन्होंने सिंगल यूज प्लास्टिक पर प्रतिवन लगाया है। हमने रिनुबल एनर्जी पर विस्तार किया है। हमने रिनुबल एनर्जी को एक नई ताकत दी है। आने वाले कुछ वर्षों में हम नेट जीरो फ्यूचर के और आगे बढ़ रहे हैं। मुझे आध है पहरी सेकोर्ड मैं जिन डेशों ने अपने लक्षन निर्धारित किये थे। आज मैं लाल के लिए कि प्राचिर से मेरे देश वाच्छों की ताकत दुनिया को बताना चाहता है। G20 देश के समों, जो नहीं कर पाए, उँ मेरे देश के नागरिकों ने करके दिखाया है। मेरे देश वाच्छों ने करके दिखाया है। हिंदुस्तान ने करके दिखाया है। पैरिस एकोड के अंदर जो टार्गेट हमने ताई किये थे उन टार्गेट को समय से पहले पूरा करने वाला जी ट्वेंटी देशों के समूँ में अगर कोई है तो एक मात्र मेरा हिंदुस्तान है एक मात्र मेरा भारत है और इसले गर्व होता है सातियों रिन्यूबल के टार्गेट हमने पूर गया है हम 20-30 तक रिन्यूबल एनर्जी को 500 गीगावर्ट तक ले जाने के लिए बक्सद से काम पलपना कर सकते हैं कि कितना बड़ा लक्ष है दुनिया के लोग सिर्फ 500 गीगावर्ट शब्द सुनते न तो मेरी तरफ ऐसे ऐसे देखते हैं लिग करेगा हमारे बच्चों के उज्वल भविष की गारंटी बलेगा हमने पेंटी थर्टी तक हमारे रेलिवे को नेट जिरो एमिसन का लक्ष लेकर हम चलता हैं साथ को पी-एम सर्यगर मुप्त बिजली योजना उसको एक नई ताकत देने वाली है और ये बड़लाव का फल म मेरे देश के सामाने परिवार को मिलेगा जब उसका बिजली का मुप्त हो जाएगा इलेक्री वेहिकल उसके मांग बढ़ती जा रही है जगर पी-एम सुर्यगर योजना से वो बिजली उत्पादन करता है सुर्यगर से तो उसका वेहिकल का प्रवास का खर्चा भी वो कम क कर सकता है साथ कि हम ग्रीन हाइडरोजन मिशल लेकर के एक ग्लोबरव बनना चाहते हैं बहुत तेज़ी से नीतियां बनाई गई है बहुत तेजी से उसका इंपलिमेटेशन का काम हो रहा है और भारत ग्रीन हाइडरोजन एक न्यू-एनरजी की दिशा में हम जाना चाहते और यह सारे जो प्रयाद चल रहे हैं क्लाइमेट की चिंता तो ही है ग्लोबल वार्मिक की चिंता है लेकिन इसके अंदर ग्रीन जॉब्स की बहुत बड़ी संभावना है और इसलिए आने वाले कालखंड में ग्रीन जॉब्स का महत्वा बढ़ता है तो उसको जब से पहले कैप्चर करने के लिए मेरे देश के नवजवानों का उसर देने के लिए और ग्रीन जॉब्स के लिए एक बहुत बड़ा खेत्र को बढ़ावा दे रहे हैं मेरे प्यारे देशवासियों आज हमारे साथ इस तिरंगे जंडे के नीशे वो नवजवान बैठे हैं जिन्होंने ऑलिम्पीक की दुनिया में भारत का पर्चम लहराया मेरे देश के सबी अथलीट्स को मेरे देश के सबी खिलाडियों को 140 करोर देशवासियों की तरफ से बढ़ाई देता हूँ और हम नए सपने नए संकल्प अतंतिक पुर्शात के साथ नए लक्षों को हासिल करने के लिए आगे बढ़ेंगे ऐसा में विश्वास के साथ उनको शुबकामनाई भी देता हूँ आने वाले कुछ दिनों में भारत की एक बहुत बड़ा दस्ता परालेंपिक के लिए पारिज जाना के लिए रवाना होगा मैं मेरे सभी परालेंपिक खिलाडियों को भी रुदेश से बहुत बहुत सुबकामनाई देता हूँ साथ यो भारत ने जी ट्वेंटी को और्गनाईज किया हिंदुस्तान के अनेक शहरों में और्गनाईज किया दोसे से जादा इवेंट किये पूरे बिश्व में जी ट्वेंटी का इतना बड़ा व्याप इतना बड़ा कारिकम कभी नहीं हुआ इस बार हुआ इसने एक बात सित्व कर दी है कि भारत में बड़े से बड़े काम कारिकम और्गनाईज करनी की ताकत है भारत को किसी कोई भी हस्पिटालिटी का सामर्द भारत में सबसे जादा है अगर ये प्षित्व हो चुका है तो साध्यों हिंदुस्तान का सपना है कि 2036 में जो आलेम्पिक होगा वो मेरे हिंदुस्तान की धर्ती पर हो इसके लिए हम तयारी कर रहे हैं उसके लिए हम आगे दो साध्यों समाज के आखरी तपके के जो लोग है ये हमारा सामाजिक दाईत्व है अगर कोई पीशे रह जाते हैं तो हमारी आगे बढ़ने की गती कम कर देता है और इसलिए हम आगे बढ़ना चाहते हैं तो भी सफलता तब मिलती है पीशे वाले को भी साथ-साथ आगे ले आए और इसलिए हम सब कब्दाईत्वा बनता है कि हमारे समाज में आज भी जो खेतर पीछे रह गए है, जो समाज पीछे रह गए है, जो लोग पीछे रह गए हो, हमारे छोटे छोटे किसान हो, हमारे जंगलों में रहने वाले मेरे आदिवासी भाई बहन हो, हमारे माताएं बहने हो, हमारे मजदूर हो, हमारे समीख साथी हो, हमारे कामगार लोग हो, इन सब को हमें बराबरी में लाने के लिए हमारे बराबर लाने के लिए वरपूर प्रयास करना है लेकिन अब गती पकड़ गई है अब लंबे दिन तक हमें वो करना नहीं पड़ेगा बहुत जल्द वो हमारे पास पहुंच जाएंगे हमारी बराबरी में आ जाएंगे हमारी बड़ा आउसर क्या हो सकता है हमें पता हैं 1857 के पहले भी अंग्रेजों के ना को दम करने वाला हमारा देश का एक आदिवासी वक्त था 20-22 साल की उमर में उसने अंग्रेजों के ना को दम ला दिया था जिसको आज भगवान बिर्शा मुंडा के रुप में लोग पूजा करते हैं भगवान बिर्शा मुंडा की 150 वी जैंती हा रही थे हम सब के लिए प्रेणा का खारण बढ़े समाज के प्रती छोटा सा छोटा भी देश के लिए कैसी जज़वाज रखता है उससे बड़ी प्रेणा बगवान बिर्शा मुंडा से अधिक कौन हो सकता है आईए हम परसा बगवान बिर्शा मुंडा की 150 वी जैंती जब मनाएं सब्वेदन सिल्का का हमारा व्याप बढ़े समाज के प्रती हमारा ममभाव बने हम समाज के हर भी व्यक्ति को गरीबों को दलीत को पिश्रों को आधिवाचे को हर एक को हम अपने साथ लेकर के चले इस संकल्प को लेकर के चलना है मेरे पहरे देश वास्यों हम संकल्प साथ बढ़तो रहे हैं बहुत आगे बढ़ रहे हैं लेकिन ये भी सच है कि कु देखने ही सकते हैं कुछ लोग होते हैं जो भानत का भला कि सोच नहीं सकते हैं जब तक खुद का भला नहों तब तक उनको किसी का भला अच्छा नहीं लगता है ऐसी विक्रुत मानसिक्ता से बर हुए लोगों की कमी नहीं होती है देश को ऐसे लोगों से बचना होगा वे निराशा की गर्त में डूबे हुए लोग है ऐसे मुठी बन निराशा की गर्त में डूबे हुए लोग जब उनके गोद में विक्रुती पलती है तब वो विरास का कारण बन जाती है सर्वनास का कारण बन जाती है एनार्की का मार्ग ले लेती है और तब देश को इतनी बड़ी हानी हो जाती है जिसकी भरपाई करने में हमें नए सिरे से महनत करनी पड़ती है इसलिए ऐसे जो चुप पुप निराशावेदी तत्व होते हैं वो सिर्फ निराश ही तरह नहीं है उनकी गोध में विकृती पल रही है ये विकृती विनास के सर्वनास के सपने देख रहे हैं ताने बाने जोड़ने की प्रयासों में लगी हुए देश को इसे समझना होगा लेकिन मैं देशवाशों को कहना चाहता हूँ कि हम हमारी नेक नियत से हमारी इमानदारी से राश्ट्र के प्रति हमारे समरपन से हम सारी परिश्टित्यों के बावजित भी विप्रित मार्क पर जाने वालों के लिए उनके भी दिल जीत करके हम देश को आगे बढ़ने के हमारे संकल्प में कभी भी पीशे नहीं हतेंगे कि मैं विश्वाद दिला जाना साथियों चुनोतियां है अंगिनित चुनोतियां है चुनोतियां भीतर भी है चुनोतियां बहर भी है और जैसे जैसे हम ताकतवर बनेंगे जैसे जैसे हमारा तबज्जु बढ़ेगा तो चुनोतियां भी बढ़ने वाली है बहर की चुनोतियां और बढ़ने वाली है और मुझे उसका बली पाती अंदाज है लेकिन मैं ऐसी शक्तियों को कहना चाहता हूं भारत का विकास किसी के करके नहीं आता है हम विश्व में सम्रुद्ध थे तब भी हमने के भी दुनिया को युद्ध में नहीं जोंका है हम बुद्ध का देश है युद्ध हमारी राह नहीं है और इसलिए विश्व चिंतितना हो भारत के आगे बढ़ने से मैं विश्व समुदाय को विश्वाद द लाता है कि आप भारत के संस्कारों को समझिए बारत के हजारों साल के इतिहास को समझिए आप हमें संकट मत बारिये आप उन तरकिबों से न जुड़िये जिसके काणन पूरी मानौ उजात कल्यान करने का सामर्थ जिस भूमी वे हैं उस भूमी को ज्यादा मेहनत करने पड़े हैं लेकिन फिर वे मैं देश वाच्यों को कहना चाहता हूं चुनोतिया कितनी ही क्यों नहों चुनोति को चुनोति देना ये हिंदुस्तान की फित्र तबह है नहम दिएंगे नहम ठकेंगे नहम रुकेंगे नहम जुकेंगे हम संकल्पों की पूर्ति के लिए 140 करोड देश वाच्यों का भाग्या बदनने के लिए भाग्या सुनिचित करने के लिए